हेलो दोस्तों, how are you? This side Gurcharan. तो अभी मैं आपसे निफ्टी 50 की टॉप कंपनी है, सबको पता ही है SUN PHARMA का नाम है। घर घर में SUN PHARMA की दवाई पड़ी हुई है। बहुत बड़ा मल्टीनेशनल ब्रांड है ये, अमेरिका यूएस में भी रजिस्टर्ड है। तो उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करूंगा। नतीजे कल शायद इसकी वीडियो नहीं, 31 को ही इसके नतीजे आए थे 3 बजे, तो वही मैं आपसे आज डिस्कस करूंगा। ये देखो आए थे, तो कल वीडियो बना नहीं पाया, तो थोड़ा सा उसके बारे में डिस्कस करते हैं। ये लॉस आया इस कंपनी को 1655 करोड़ का वन टाइम लॉस आया इनको। लॉस क्यों आया उसके बारे में डिस्कस करेंगे, आगे क्या करना है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले भी मैंने रिकमेंड ये स्टॉक 300-350 के पास भी रिकमेंड बहुत बार किया हुआ है स्टॉक, इसको बाय करो। नेट प्रॉफिट इसका जो था लास्ट क्वार्टर में जून 2019 में 1387 करोड़ था, जबकि अब माइनस 1655 करोड़ हो चुका है। इसका मतलब कि मेरा अभी 220% मैं डाउन हूँ, 220% डाउन, 220% बहुत ज़्यादा होता है। हम मान लेते चलो 20% प्रॉफिट कम हो गया, 10% प्रॉफिट कम हो गया, 50% प्रॉफिट कम है, 220% मानी डबल से भी ज़्यादा गिर चुका है। तो थोड़ा सा उसके बारे में देखेंगे। SUN PHARMA ये है, और मेजर इन्होंने बोला है कि रिपोर्टेड नेट प्रॉफिट जब था इनका 1387 करोड़ था कोरस्पॉन्डिंग ईयर पे, तो net profit one time loss stood at 1449 crore which is grew by 4.5% year on year basis. Net profit है जो इनका। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है जो 7585 से डिक्लाइन, वो भी 10% रेवेन्यू भी गिरा इनका, 8374 करोड़ था जून 2019 में। At operation level earning before interest and depreciation declined, वो भी इनकी अर्निंग बिफोर भी 7-8% से गिरी है इनकी, 1843 करोड़ तक आ चुकी है। और फिर आगे देखो इनका क्या बोल रहे हैं, ये टैरो, इनका ना केस चल रहा था एक टैरो, एक डासा है, दोनों यूएस की कंपनी है इनकी, यूएस में रजिस्टर्ड है, उनका आपस में कोई इनका केस चल रहा था, तो वो इन्होंने सेटलमेंट की है, सारी सेटलमेंट इन्होंने अपना नाम पे, टैरो भी इसकी सब्सिडरी कंपनी, दोनों ही सब्सिडरी कंपनी है, दूसरी का नाम भी मैं अभी बता दूंगा आपको। एस्टिमेट जो कर रहे थे वो 1582 करोड़ का कर रहे थे ये लॉस जो अगर इन्होंने करना था। मार्जिन है 20% क्वार्टर जून 2020। तो टैरो ने जो सेल्स रजिस्टर्ड की है वो 117 मिलियन की है, 880 करोड़ के पास की है, वो भी 27% डाउन है। इन्होंने वन टाइम सेटलमेंट की है 400-500 मिलियन डॉलर के पास की है। नेट प्रॉफिट वाज इसका 29 मिलियन था कंपेयर इसकी जो टैरो बाहर की कंपनी है वो। सन फार्मा सेट इन्होंने बोला कि टैरो, इनकी कमेंट्री सुनने वाली होती है, इन्होंने बोला है कि जो नेट लॉस जो है क्वार्टर वाज 435 मिलियन, वही Taro reported settlement one time contingency इन्होंने रख दी है कि इनका क्यों केस चल रहा है। मैंने फिर भी आपको बोला है कि वो सेटलमेंट इन्होंने पहले प्रोविजन में पैसे डाल के रखे, कभी भी इनको मैच्योरिटी आती है लॉस की, अगर सरकार यूएस गवर्नमेंट डिमांड करती है कि हमें पैसे दो तो इसमें से निकाल के इजीली ये दे देंगे, मतलब ये इनका टोटली केस फ्री होगी। आप खुद ये चीज़ समझो, कहाँ ये शेयर 2018 में 1200 के पास शेयर था, सिर्फ इसी केस की वजह से ये 1200 से गिर गिर करके 300 पे आ गया था। आज ये कंपनी प्रॉफिट कमा कमा के कमा कमा के कर करके इसने सारा अपनी प्रोविजन में पैसा ट्रांसफर कर दिया, तो बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है। इसकी जो अदर इनकम है आप देख लो 153 करोड़ थी, वो भी थोड़ी सी जबकि 100 करोड़ से कम होगी, 280 करोड़ का फ़र्क पड़ गया उसके, 68% डाउन हो गई है ये। बाकी एक्सेप्शनल आइटम में इन्होंने 3633 करोड़ डाला है, जबकि मेरा प्रॉफिट था 1500-1600 करोड़ था। अब मैं लॉस डाल दूंगा तो वही मेरा 1600 करोड़ माइनस में लॉस आ चुका है। इन्होंने बोला कि दो के कंपनी है इनकी subsidiary Taro pharmaceutical and Dusa pharmaceutical. ये देखो मैंने आपको दिखा भी दिया, ये देखो डूसा फार्मास्यूटिकल टेरो, इनका केस चल रहा था यूएस के पास, government US department of justice के पास, तो वही इन्होंने सारा अपना पैसा यहाँ से निकाल के रख दिया है। Sun Pharmaceutical said Taro resolve all justice case, इनका जो सारा केस था पूरा सेटलमेंट हो चुकी है इस केस की। देखो 24 जुलाई के न्यूज़ है, ये आप खुद समझ लो 24 जुलाई का था। तो टेरो डिस्कसिंग सेपरेट कॉर्पोरेट, इन्होंने सेपरेट कॉर्पोरेट एजेंसी बना दी है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ के साथ under the deferred prosecution execution. ये आप खुद भी न्यूज़ पढ़ सकते हो, 2013 में रजिस्टर्ड हुई थी। American Taro Pharmaceutical today announcement that all cases related to multi year investigation, बहुत सालों से इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, US has been resolved. Simply देखो रिजॉल्व आ रहा है ना, मतलब कहीं ना कहीं कंपनी ये अब केस फ्री हो चुकी है, अब इसमें बूम आने के बहुत ज़्यादा चांस है। तो नतीजे उसी के बिहाफ पे पेश किए गए हैं, तभी ये शेयर 1200 से 300 पे आ चुका था। Had launch investigation case company over genetic drug prices, कोई इनका केस ड्रग प्राइसिंग के रिलेटेड इनका केस चल रहा था। We are happy to have reached this global resolution with the department of justice Uday Baldota. मैं तभी भी अगर इन्वेस्टमेंट करनी है आप निफ्टी 50 के स्टॉक्स में ही करो, अच्छे रहेंगे। Taro is the commitment to highest level of ethics and integrity, अपनी कमिटमेंट बता रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हमारी अच्छी कमिटमेंट है। We will continue to fully cooperate with the government on ongoing investigation on the genetic pharmaceutical.
ये 2013 से 2015 तक का केस चल रहा था। Taro pharmaceutical if the company adheres to terms the agreement including payment of 205 million approximately 1542 crore इन्होंने सारा सेटलमेंट कर दी इस पैसा देकर, वही तभी इन्होंने लॉस ट्रांसफर किया। We dismiss to information the end of the 3 year period. Company has also reached a framework understanding with the Department of Justice subject to final agreement and agency authorization in which the department company has agreed to, वही 1600 करोड़ का इन्होंने सारी सेटलमेंट कर दी है। फिर आगे रिजल्ट देख लो आप, मार्च के अकॉर्डिंग अगर मैं कंपैरिजन करूंगा तो मेरी 7% डाउन हुई है। 7500 करोड़ थी, 7600 करोड़ थी, 8100 करोड़ मेरी मार्च में थी। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट मेरा है -514% गिर गया है। मेरा मार्च में था 300-400 करोड़ था, तो अभी माइनस आ गया 1600 करोड़ आ गया, तो 500% प्रॉफिट मार्च के अकॉर्डिंग गिरा है, ठीक है। तो यहाँ पे नेट सेल देखो, नेट सेल वही 7% गिरी हुई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 35%, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तो थोड़ा बढ़ोतरी हुई है 35% की। एक्सेप्शनल आइटम उन्होंने 3600 करोड़ का लॉस डाला, तो -1200। एक्सेप्शनल आइटम जो मार्च 2020 में 260 करोड़ की थी और उसको कंपैरिजन करता तो -1300% की गिरावट आ चुकी है। सेल्स देख लो आप, सेल मेरी 7600 करोड़ थी, सेल यहाँ पे आपको देख रही है 7600 करोड़ है जून में, तो जून 2019 में 8200 करोड़ थी, तो ये भी कहीं ना कहीं 7% डाउन है। अगर जून 2019 के कंपैरिजन करता तो 8% डाउन है। अगर मैं मार्च के अकॉर्डिंग कंपैरिजन करता हूँ तो मेरी ये 7% डाउन है। ये जून का डाटा है, ये मार्च का। तो आगे अगर देखूंगा तो मैं कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट है जो जून के अकॉर्डिंग मेरा माइनस में आया अभी ये, तो वही 500% डाउन है। अगर जून 2019 के अकॉर्डिंग करूँ तो -220% डाउन है ये 1387 के अकॉर्डिंगली। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है जो मेरा वो 35% प्लस हुआ है जून 2019 के मुकाबले में, -7% गिरा है। 1843 था, 1995 मेरा जून में था, तो मार्च के अकॉर्डिंग तो बड़ा ही है ये। इंटरेस्ट जो मेरी कॉस्टिंग है वो 51-52 करोड़ आई है, जबकि पहले 51.78 थी मार्च में, तो 104 थी जून 2019 में थी, तो उसमें कमी आई है, तो ये अच्छी बात है, मेरी इंटरेस्ट कॉस्टिंग कम हुई है यहाँ पे 50% के अकॉर्डिंगली। फिर अगर मैं आगे देखता हूँ ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है मेरा ये बढ़ा है, 25% अप्रोक्सीमेटली हो गया मार्च के अकॉर्डिंगली। और देखो कहाँ जून में 24% था, मेरा अभी 24.69% आ रहा है, तो मार्च के अकॉर्डिंग कहाँ 17% था, अभी 24% आ रहा है, तो ये बड़ी अच्छी बात है।
हाँ, जून के मुकाबले जून टू जून देखोगे तो मेरी नेट सेल है थोड़ी सी कम हुई है 8%, पर नेट प्रॉफिट मेरा 220% गिर चुका है। 1387 करोड़ का मेरा प्रॉफिट था, माइनस 1600 करोड़ आ चुका है। प्रमोटर की हिस्सेदारी देख लो, अगर देखो मार्च और जून के लास्ट क्वार्टर के इस क्वार्टर में कंपैरिजन करूंगा तो FIS ने सेल की है -11% की, -0.11% की। इंश्योरेंस म्यूचुअल फंड ने भी बिकवाली की है -2.5% की। इंश्योरेंस कंपनी ने भी प्लस किया हुआ है। इंश्योरेंस कंपनी ने सारा माल उठा। जितनी वहाँ पे सेलिंग होती है तो उतना ही मटेरियल कोई ना कोई DII उठा लेते हैं या नॉन इंस्टीट्यूशन उठा लेते हैं या इंश्योरेंस कंपनी उठा लेती है। तो जितनी यहाँ पे सेलिंग होती है उतना ही is equal to इनको करना पड़ता है। अगर आप जोड़ोगे यहाँ पे 0.43, 0.03, 0.25 और 0.11 को जोड़ोगे तो वही उतनी ही 0.83 वहाँ पे बराबर की बराबर मतलब खरीदारी हो चुकी है। तो ये तो था यहाँ तक का। और फिर आगे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे जो रिजल्ट है इसके। ये देखो आज का जून के अकॉर्डिंग अगर मैं कंपैरिजन करूँगा 8500 करोड़ 8200 करोड़ थी, यहाँ 7400 करोड़ थी, तो ये मेरी यहाँ पे 600-700 करोड़ का फ़र्क पड़ चुका है। नीचे मैं अगर जाऊँगा तो यहाँ पे आ जाओ भाई, ये देखो एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पे डल गई है 3600 करोड़ की। तो यहाँ पे मेरा कितना था, ये -260 था, यहाँ पे 0 थी, तो इसी की वजह से मेरा लॉस आया। तो वन टाइम सेटलमेंट कर दी है ये, इसी का थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ा मेरे, मतलब ये बहुत ही अच्छी बात है। अगर किसी ने ट्रेड करना है शेयर में, मैं बोल देता हूँ सिंपल, आपने 500 रुपये का स्टॉप लगाना हुआ, wants to buy this stock, make and stop loss of 500 and my positional target will be 550। This will be my first target and second target will be 580 and third target will be 600। ये आएगा ही आएगा, ये न्यू 52 वीक हाई मारेगा, मैं पहले बोल रहा हूँ। जिस तरह से अगर कंपनी अच्छे सोच रही है कि हम सारा कर्जा जो सब कुछ सेटलमेंट कर करके हम आगे बढ़ना चाहते हैं, तो इसीलिए ये एक अच्छा प्रोस्पेक्ट माना गया है कंपनी सेटलमेंट का, वरना कंपनी सोचती मैं क्यों सेटलमेंट करूं, तो इसीलिए सेटलमेंट करने पे आई है, तो जिन्होंने सेटलमेंट की भी है। तो इसका बहुत बड़ा ब्रांड है SUN PHARMA, घर घर में इसकी दवाइयाँ पड़ी हुई। देखो लॉस मेरा -1655 करोड़ था, कहाँ 1387 करोड़ था, मार्च में मेरा वही 500 करोड़ के अप्रोक्सीमेटली था मेरा। तो यहाँ पे मैं अगर आपको ये दिखाऊं, ये हो गया। यहाँ पे ऑप्शन चेन का डाटा देख लो, किसी ने ऑप्शन चेन का डाटा देख लिया हो तो मैं यहाँ पे आऊँगा, ये देखो ये है, अगर मैं नीचे की तरफ देखूंगा तो मेरा यहाँ पे 500 के पास ही मेरा ये ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ कितने का, नीचे पुट की साइड पे सबसे ज़्यादा 6 लाख 7 6.5 लाख का पुट की साइड मतलब सपोर्ट बनी हुई है मेरा ये 500 की स्ट्राइक के ऊपर, ये आप देख सकते हो यहाँ पे आके, ठीक है। फिर अगर मैं इधर कॉल वाली साइड देखूंगा, आपको देखो 11,62,000 के कॉन्ट्रैक्ट खड़े हुए हैं यहाँ पे 500 की स्ट्राइक के ऊपर, ये देखो आपको दिख रहे होंगे। तो सबसे बड़ी सपोर्ट ये 500 के ऊपर निकल के आ रही है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपको 500 का स्टॉप लॉस लगा के किसी ने बाय करना हो तो बाय कर सकता हो। हाँ नीचे देखो, अगर कॉल साइड के ऊपर देखो सबसे पहले 12,80,000 के कॉन्ट्रैक्ट अगस्त महीने में पड़े हुए हैं। तो इसका मतलब ये चाहते हैं कि FII चाहते हैं कि 550 तो आएगा ही आएगा। ऊपर देखो आप 16 लाख के कॉन्ट्रैक्ट 600 रुपये के पड़े हुए हैं, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं अभी भी इसमें 10-12% की रिटर्न है। तो मैं यही मेरा फाइनल टारगेट है, 600 तक आना ही आना है इसने। तो अगर वीडियो आपको ये अच्छी लगी है तो इसको शेयर करो, लाइक करो। Thanks, Gurcharan here.